एक ही शक्ति से अलग-अलग सात चक्रों पर जब शक्ति ऊपर उठती जाती है तो वो शक्ति का अलग-अलग नाम पड़ गया उनके कार्य सिद्धि के कारण। तो 9 devi हम लोग जानते ही हैं कि प्रथमम शैलपुत्री। शैलपुत्री क्या है? शैलपुत्री का सूक्ष्म अर्थ है पृथ्वी से बनी हुई सारी चीजें, आपका जो शरीर है पृथ्वी तत्व, ये दोनों कॉन्फ्लिक्ट में नहीं आए, दोनों एक दूसरे की रक्षा करें। आपके शरीर से दूसरे का पृथ्वी तत्व का नुकसान ना हो और किसी भी चीज से आपके शरीर का नुकसान ना हो। तो Shailputri devi एक्सीडेंट प्रिवेंट करती हैं, होने नहीं देती हैं, शरीर को टूटने फूटने से बचाती है। इसलिए हिमालय राज की पुत्री हैं। कितना बलवान है, हिमालय जैसा महान पर्वत है ना, उतना बलशाली है devi. कहाँ निवास करती है? मूलाधार चक्र पर। तो मूलाधार देखो पृथ्वी तत्व से संबंध रखता है। और वही devi जब शक्ति ऊपर उठती है तो दूसरे चक्र पे पहुंच के Brahmacharini devi बन जाती है। जहां यहाँ दो चीजें होगा, या तो ब्रह्मचर्य नष्ट हो जाता है या तो ब्रह्मचर्य घटित हो जाता है। जब मनुष्यों से प्रेम हो, साकार से प्रेम हो, साकार मतलब मनुष्यों से, ज-, अ, तब क्या होता है? ब्रह्मचर्य नष्ट हो जाता है, मोह में आ जाते हैं। लेकिन जब devi से प्रेम हो जाए, जब उस अनंतता को स्मरण, इसलिए बोलते हैं ना सुमिरन, जब उस अनंतता का स्मरण करते हैं तो ब्रह्मचर्य बिना किसी प्रयास के खुद घटित हो जाता है। तो ब्रह्म, ब्रह्म में ब्रह्म ही बन जाना, आचरण करना, उसमें मूव करना, ब्रह्म ही हो जाना, यही शक्ति दूसरा रूप में। जब शक्ति को बाहर निकलने नहीं देते हो तो वही मूलाधार से स्वाधिष्ठान पहुंच के ब्रह्मचारिणी, वही शक्ति ऊपर उठती है तो तीसरे चक्र नाभि पर या मणिपुर चक्र पे पहुंच के devi का नाम हो जाता है Chandra घंटा। Chandra ghanta devi कौन है? तो एक बार ऐसे कहानियों में आता है कि परशुराम जी एक बार, आ, बहुत थोड़ा मजाकिया कहानी है, लेकिन एक बार परशुराम जी <clears throat> घंटा दिए, घंटा घंटी तुम लोग बजाना जब भी समस्या हो तब। तो उस समय बोला ठीक है उनके भक्तों ने। तो एक को लगा चेक करते हैं आते हैं कि नहीं आते, क्योंकि परशुराम जी तो चिरंजीव हैं, जो चिरंजीवी हैं वो तो सदा पृथ्वी पर मौजूद रहते हैं।
तो उन्होंने घंटी बजाई और देखा परशुराम आते हैं कि नहीं, वो आ गए। बोला बताओ क्या विपदा है? बोले नहीं विपदा वगैरह कुछ नहीं, बस मैं चेक कर रहा था कि आप आते हो कि नहीं आते हो। तब से लेके आज तक लोग घंटा बजा रहे, घंटी बजा रहे। परशुराम जी बहुत, ऐसा नहीं कि नहीं आते हैं, आते हैं, लेकिन जब वो इंटेंसिटी होती है तब। तो Chandra ghanta devi मतलब मन चंद्रमा जैसा शांत हो जाए, बिखरा हुआ मन एक हो जाए। जो इतना डिस्ट्रैक्ट माइंड हमारा है ना, ज्यादा समय तो हमारा मन भीतर एकदम अभाव है। एक सांस भरो, भीतर एकदम लैक है, और बाहर तुम सारी सामग्रियां वस्तुएं इकट्ठा कर रहे हो, किसी तरीके से वो अभाव मिट जाए। बाहर कितना भी इकट्ठा कर लो सामग्रियां, कभी भी भीतर का अभाव नहीं जाएगा। Chandra ghanta devi कौन है? जो भीतर का अभाव मिटा दे। क्या? तो यहां दुख को विस्मरण नहीं करना है। बाहर की सामग्रियां इकट्ठा करके हम क्या करते हैं, कुछ देर के लिए दुख के प्रति मूर्छा में चले जाते हैं, भूल जाते हैं कि अरे ये काम, इतने काम हमने ले लिए हैं, उसमें मुझे दुख को फेस ना करना पड़े, भीतर के अभाव कहीं हमको दिख ना जाए, इसलिए बाहर वस्तुएं व्यक्ति बटोरने में, इकट्ठा करने में लगे हैं। तो Chandra ghanta devi शांत मन, स्टेबल पीसफुल माइंड जो प्रदान करें, वही है Chandra ghanta devi. सारा अभाव मिटा दे, अभाव का जो अभाव है उसको जो नष्ट करने वाली हैं वही चंद्र Chandra ghanta devi है। घंटा तो वर्तमान क्षण का सूचक है, उसकी आवाज करके आप यहाँ मौजूद हो जाओ वर्तमान में। चौथी देवी वही शक्ति ऊपर उठती हैं तो चौथा kushmanda devi बन जाती हैं। ये भी मणिपुर चक्र पे रहती हैं। इनका संबंध अग्नि तत्व से है। Brahmacharini devi का जल तत्व से, इनका संबंध अग्नि तत्व से। अग्नि तत्व कुष्मांडा मतलब कद्दू, कद्दू खाने से डाइजेशन व्यक्ति का ठीक होने लग जाता है। इसलिए पहले देखो आ, ज्यादा लोग कद्दू खाते थे ब्राह्मण, क्योंकि इतने मंत्रोच्चारण साधना करते हैं या जो भी साधना करते हैं वो कद्दू खाने से वो मंत्र ये डाइजेस्ट कर पाते हैं, क्योंकि प्राण शक्ति ज्यादा होता है ना लौकी में, कद्दू में। तो देवी को कद्दू क्यों बोला? अगली बार कोई आपको कद्दू बोले तो दुखी नहीं होना, क्योंकि इसका सूक्ष्म अर्थ है कुष्मांडा। एकदम एक बीज लो कद्दू का, उसको तोड़ो, उसके भीतर से कुछ नहीं दिखाई देगा। जो कुछ नहीं दिखाई देता है, ऐसा नहीं वो कुछ नहीं है, वही शक्ति के कारण, उसी जो शक्ति जो दिख नहीं रही है, अदृश्य शक्ति जिसको बोलते हैं निराकार, उसी के होने से पूरा कद्दू के वृक्ष का जन्म हुआ है। एक अगर बीज से चार पांच कद्दू अगर पैदा हो गए, उसमें कितने बीज, वो सारे बीज वो देखो, सैकड़ों कद्दू, सैकड़ों कद्दू का बीज निकालो, लाखों कद्दू, ऐसे अनंत कद्दू प्रकट हो जाएंगे। तो इससे क्या अर्थ निकलता है? ये सब सिंबॉलिक होता है कि कैसा है, देवी सूक्ष्म में भी अति सूक्ष्म है कि निराकार है, और विराट में तिरपन अरब गैलेक्सी है। सोचो 53 अरब गैलेक्सी, उसमें से एक गैलेक्सी में तुम रहते हो, और उसमें से कितने, एक महासागर, ये अपना एक 200 से ज्यादा देश, उसमें से एक देश में तुम, कितना जीव जंतु हैं, कितनी योनियां हैं, उसमें से एक राज्य में तुम बैठे होगे किसी राज्य में, उस एक राज्य में पचासों डिस्ट्रिक्ट होंगे, उसमें से एक नगर में तुम होगे, उस नगर में कितने सोसाइटीज होंगी, जगह होगी, उसमें से एक तुम हो। तुम्हारे घर में कम से कम चार लोगों की, पांच लोगों की जनसंख्या होगी, उसमें से एक व्यक्ति तुम हो। अब बताओ तिरपन अरब गैलेक्सी के कॉन्टेक्स्ट में तुम्हारा एग्जिस्टेंस क्या हुआ? कुछ भी नहीं। ऐसी ही एक तरीके से मैं कुछ भी नहीं हूं और एक तरीके से वो चेतना सब कुछ है, पूर्ण है। तो ये दोनों एक ही चेतना का गुण होता है। तो ये गहरा सिद्धांत है, मैं कुछ नहीं हूं और मैं सब कुछ हूं, ये दोनों एक साथ। यही Kushmanda devi का सूक्ष्म अर्थ है। Kushmanda devi अग्नि तत्व, अग्नि तत्व के कारण ही होलिका को, प्रहलाद को ये सिद्धि मिली कि कोई उनको आग में जला नहीं सकता है। मंत्रोच्चारण ध्यान से क्या होता है, अग्नि तत्व रक्षा करता है, बाहर की अग्नि हमको जला नहीं सकती, बाहर का दुख रूपी अग्नि भी नहीं जला सकती एक साधक को। यही है Kushmanda devi. थोड़ा और शक्ति ऊपर उठी तो हृदय पे पहुंच के उनका नाम क्या हो गया, skand mata. तो बोलते हैं जो सनत कुमार हुए, सनत देवी की शक्ति से सनत कुमार पैदा हुए और सनत कुमार उन्हीं को स्कंद कहा गया। स्कंद की माता मतलब सनत कुमार की जो माँ है, माता का स्थान तो हृदय है। तो यहाँ वायु तत्व से संबंध है, वायु से कुछ संबंधित दिक्कतें हों तो skand mata जरूर रक्षा करती है। किसी को श्वास से तक लेने में कुछ दिक्कत है तो skand mata. और वही शक्ति जब गले में पहुंचती है तो क्या katyayani devi बन जाती हैं। छठी देवी Kaalratri devi, ये katyayani devi. तो कात्यायन ऋषि के यहाँ जब वो देवी की भक्ति में लीन थे तो देवताओं का कार्य सिद्धि के लिए katyayani devi प्रकट हुई और इतना करुणामयी माँ भगवती थी। katyayani devi ने उसको प्रार्थना किया, देवी आप यहीं रुको, तो उनकी कन्या के रूप में कात्यायन ऋषि का आ, मान रखने के लिए कन्या के रूप में प्रकट हो गई। तब, तब से कन्या पूजन भी प्रारंभ हो गया। यही छठी देवी है कात्यायनी, अति सुंदर और साथ में कितना करुणामयी।
नहीं, इनका संबंध है आकाश तत्व से। जिनको डर लगता है, डर क्यों लगता है? क्योंकि आकाश तत्व के कारण डर लगता है। तो पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये पांचों तत्व से रक्षा होती है, यही है। फिर आगे वही शक्ति मूव होती है आज्ञा चक्र में, तो यहाँ इसका संबंध है मन से। तो Kaalratri कहाँ निवास करती हैं? आज्ञा। आज्ञा का अर्थ ही है कि बिना इसके ऑर्डर के आपका शरीर काम नहीं कर सकता है। क्या? तो इसका नाम इसलिए आग्नेय दिया, इसके ऑर्डर से सब कुछ काम करता है। तो ये देवी यहाँ पहुंच के Kaalratri, Kaalratri मतलब जिस दिन तुमको सारे मृत्यु का भय नष्ट हो जाए, क्योंकि Kaalratri devi यही तो करती है, मृत्यु, मृत्यु का ज्ञान दिला के मृत्यु से मुक्त कराती हैं। ये अद्भुत है। नहीं, तीन रात्रि है, Kaalratri, महारात्रि, मोहरात्रि। Kaalratri मतलब जिस दिन तुमको मेरा कोई मृत्यु नहीं है, ऐसा अनुभूति हो गया। और जिसका मृत्यु है माया में, वो सब तो नष्ट होने वाला ही है। यही Kaalratri devi. तो ये मन का दो स्वभाव हैं, एक स्वभाव क्या है? एक स्वभाव क्रोध के रूप में है और एक स्वभाव सुंदरता, अवेयरनेस के रूप में है। तो दूसरी देवी वहां जब बदल जाती हैं तो उनका नाम क्या हो जाता है? महागौरी। तो ये आठवीं देवी हैं जो बुद्धि से संबंध रखती हैं। Kaalratri मन से, महागौरी बुद्धि से। मन में जो आए कर देना, बुद्धि से सोच विचार के, क्या विवेक का इस्तेमाल करके। वही विवेक जब ऊपर जाता है तो नौवीं देवी बन जाती हैं Siddhidatri devi, जो मोक्ष प्रदान करने वाली देवी हैं, उन्हीं का नाम है Siddhidatri devi. फिर अपना मूलाधार चक्र से प्राण शक्ति को सिर की चोटी से ऊपर जब रखते हो, श्वास छोड़ते हुए फिर मूलाधार, तो सिर की चोटी से हल्का सा ऊपर जहां श्वास रुकता है वहां विश्राम करने से वही अवस्था है सारे सिद्धों की, आत्मज्ञानियों की, जहां ना प्राण का हलचल है ना प्राण, बस वहां जहां प्राण शून्य, प्राण ठहरा वहां मन ठहरा, जहां मन ठहरा वही सारी सिद्धि है, वही मोक्ष है। तो ऐसी एक देवी कैसे नीच, देखो नीचे से उठते हुए ऊपर की ओर जाती हुई इतना अद्भुत नौ रूपों में अपने आप को वर्णन कर लिया। वही नौ देवी बावन सिद्धपीठ के रूप में वर्णन अपने आप को अभिव्यक्ति कर लिया। वैसे तो एक ही सिद्धपीठ है देवी का, वो है ना दुर्गा सप्तशती में एक मंत्र की, नंद गोप गृहे जाता यशोदा गर्भ संभवा ततस्तो नाशयिष्यामि विंध्याचल निवासिनी। तो जब कृष्ण को और कंस, ये कंस जब मारने वाले थे कृष्ण को, तब देवी को कंस के यहाँ लाए गए थे और वो अदृश्य हो गई। तो कंस को सूचना मिली तुम्हारा काल प्रकट हो गया है। तब देवी ने भगवान कृष्ण की रक्षा की थी। तो बहुत अद्भुत है। देखो, आत्मज्ञान तो गुरु दे सकते हैं, लेकिन विजय तो केवल देवी दिला सकती हैं। और जब तक शक्ति ना हो ना, तब तक शिव तक भी नहीं पहुंच सकते हो। और लास्ट में वही शक्ति शिव बन जाती हैं और शिव और शक्ति एक बन के ओम बन जाते हैं। ऐसा अद्भुत है नहीं? प्रथमं शैलपुत्री च द्वितीयं ब्रह्मचारिणी तृतीयं चंद्रघंटेति कूष्माण्डेति चतुर्थकं पंचमं स्कन्दमातेति षष्ठं कात्यायनीति च सप्तमं कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमं नवमं सिद्धिदात्री च नवदुर्गाः प्रकीर्तिता। उक्तान्येतानि नामानि ब्रह्मणैव महात्मना। ऐसी नौ देवी है, अलग अलग गुण है, अलग अलग प्रकृति है और अद्भुत है रहस्य नहीं नौ देवियों का। आप लोग बताना क्या सीखे, कमेंट बॉक्स में बताना हमको, और दूसरों को भी शेयर करना ताकि सबको चले पता ना। आप लोग WhatsApp स्टेटस वगैरह लगा लेना। ये विद्या का आप दान तो लोगों को दे ही सकते हो नहीं, थोड़ा सा प्रयत्न करने से। आप सबके भीतर जो देवी हैं उनको प्रणाम हो। जय माता दी।